नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Hinglish 2 tech में एक बार फिर से। और दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं डिफरेंट classifications of reports के बारे में, यानी कि रिपोर्ट के आज हम लोग डिफरेंट classifications के बारे में पढ़ेंगे कि इनको हम लोग किस तरीके से क्लासीफाइड कर सकते हैं। हम लोग जिस सीरीज़ में बात कर रहे थे report writing की सीरीज़ में, उसी सीरीज़ में हम लोगों ने कई सारे रिपोर्ट्स राइटिंग को, कई सारी रिपोर्ट्स को कवर अप कर लिया था, जैसे कि इंटरनल रिपोर्ट क्या होती है, एक्सटर्नल रिपोर्ट क्या होती है, शॉर्ट लॉन्ग रिपोर्ट क्या होती है, फॉर्मल इनफॉर्मल रिपोर्ट क्या होती है। और यहाँ पर देखिए आप लिखे भी हुए हैं सारे कि इंफॉर्मेशनल एनालिटिकल रिपोर्ट्स क्या होती है, और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने जाना था स्टेटुटरी और नॉन स्टेटुटरी रिपोर्ट्स क्या होती हैं। सो दोस्तों सभी के डिफिनेशंस को हम लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से सभी को, सभी टॉपिक्स को, इन पांचों टॉपिक्स को कवर अप कर लिया है। आज का वीडियो बनाने का केवल यही उद्देश्य है कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि ये सारे टॉपिक्स जितने भी हैं अलग-अलग वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ, बता चुका हूँ, ठीक है। जो classifications है, जो भी क-, इस तरीके से कभी भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि हमको ड-, डिफरेंट तरीके की classifications बताइए रिपोर्ट्स में, ठीक है। तो उस, उस classifications को जो लास्ट की कई है, कई सारे वीडियोस बने हुए हैं, informal, formal report, short, long, internal, external, statutory, non statutory reports क्या होते हैं, इन सभी बेसिस पर ही आपको इनके आंसर्स लिखने होंगे। तो बहुत ज़रूरी हो जाता है दोस्तों आप लोगों का पिछले के सारे वीडियोस को लास्ट का देखना, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और नहीं है तो मैंने एक प्ले लिस्ट बना करके रखी है, आपको वहाँ पर सारे report writing और सारे कम्युनिकेशन से रिलेटेड टॉपिक्स मिल जाएंगे। मैं एक बार आप लोगों को इस प्ले लिस्ट का नाम बता देता हूँ, इसी चैनल पर है communication for business and media, communication for business and media ये प्लेलिस्ट का नाम है। आप इसी चैनल पर जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको, अ, सारी report writing, जो भी रिपोर्ट्स का स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक की सारी, सारे जितने भी वीडियोज़ हैं सभी मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर कभी भी इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है कि मुझे, अ, आपको डिफरेंट classifications of report के बारे में बताइए, ठीक है, क्वेश्चन में इस तरीके से पूछा गया, तो आप इसका आंसर इस तरीके से दे सकते हैं कि रिपोर्ट्स are business tool. जो भी रिपोर्ट्स होती हैं, हम लोग लास्ट वीडियो में हर एक वीडियो में यही डिस्कस करते चले आते हैं कि जो बिजनेस होता है, किसी बिजनेस को स्टार्ट करने में या फिर किसी बिजनेस को चलाने के लिए रिपोर्ट्स का बहुत ही ज़्यादा योगदान, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान रहता है। अब आपका ये बात अलग की है, आपका छोटा बिजनेस है, बड़ा बिजनेस है, आप केवल ऐसे पान की दुकान लगा रहे हैं या फिर एक आप फैक्ट्री खोल करके बैठे हुए हैं, ठीक है, हर एक चाहे कुछ भी हो, लेकिन आपको सारी कुछ ना कुछ रिपोर्ट्स, कुछ ना कुछ आपको लिख करके कहीं ना कहीं रखना जरूरी रहता है, ठीक है, कि मुझे कितना प्रॉफिट हो रहा, कितना नुकसान हो रहा, क्या मैं माल खरीद रहा हूँ, क्या बेच रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आपको लिख करके रखनी होती है। तो ये बिजनेस टूल के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, reports have been classified in a numerous ways. इसको हम लोग कई सारे तरीके, बहुत सारे तरीके में इनको हम लोग क्लासीफाइड कर सकते हैं, ठीक है। The form directions and a personal use, मतलब कि फंक्शनल यूज के बेसिस पर और डायरेक्शन के बेसिस पर हमको कई तरीके से क्लासीफाइड कर सकते हैं, ठीक है। Are use as the basics for the classification, ये बेस हम किस बेसिस पे इनको क्लासीफाइड कर सकते हैं, तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है the form of direction and the functional used, ठीक है, इनके इन बेसिस पर हम इसको क्लासीफाइड कर सकते हैं। उसके बाद फिर लिखा हुआ है कि reports can be classified in following ways, इसको कुछ इनके क्लासिफिकेशंस नीचे लिखे हुए हैं, फॉलोइंग दिए गए हैं, आप इनके बारे में इनको लिखिए और इनके आगे जो भी इसके डेफिनेशंस वगैरह हो इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इंटरनल एक्सटर्नल रिपोर्ट्स को मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, जो भी बिजनेस के अंदर केवल ऐसे जो भी नॉर्मली यूज़ होती है, जो भी बिजनेस के अंदर के लोग जानते हैं, बाहर के लोग नहीं जानते, उसको हम लोग इंटरनल। और एक्सटर्नल का मतलब होता है जब भी सारे लोग जाने, जैसे कि कोई भी सराफा बाजार हो गया, आपके सोने चांदी के दाम सभी को पता होते हैं, चाहे आप उसको खरीद रहे हैं चाहे नहीं खरीद रहे हैं उससे मतलब नहीं है, लेकिन सभी को पता होता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग बता चुके हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर प्ले लिस्ट का मैंने नाम बता दिया, आपको ध्यान रखना है, वहाँ पर जाके चेकआउट करने हैं। अब ये शॉर्ट एंड लॉन्ग रिपोर्ट्स क्या होती हैं, जो शॉर्ट रिपोर्ट होती है ये दोस्तों फॉर्मल, और ये जो लॉन्ग रिपोर्ट होती है इनफॉर्मल रिपोर्ट्स के ही अंतर्गत आती है, ठीक है। तो फॉर्मल और इनफॉर्मल रिपोर्ट्स क्या होती है इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। Informational sorry informational and analytical reports का मैंने अलग एक वीडियो बनाया हुआ है, उसमें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। और स्टेटुटोरी और नॉन स्टेटुटोरी रिपोर्ट्स क्या होती है इनके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशनल का क्या मतलब होता है, ऐसी रिपोर्ट जिसमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जा रही हो, ठीक है, और उसको हम लोग इन्फॉर्मेशनल, वहीं पर एनालिटिकल रिपोर्ट्स में दोस्तों क्या होता है कि एनालाइसिस किया जाता है। रिपोर्ट में क्या होता है कि एनालाइज किया जाता है कि किसी भी प्रकार की ऐसी चीज, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि हम एनालाइसिस के माध्यम से ही रिपोर्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। वहीं स्टेटुटोरी मतलब क्या होता है दोस्तों, वैधानिक यानी कानूनी रिपोर्ट, इसमें एक समय सीमा बांध दी जाती है कि इसके इस समय सीमा के अंतर्गत आपको रिपोर्ट तैयार करनी है और जमा करनी है अपनी अथॉरिटी के पास में। वहीं नॉन स्टेटुटोरी रिपोर्ट्स क्या होती हैं, ऐसी रिपोर्ट्स होती हैं जिसमें कि कोई सा भी समय टाइम का लिमिटेशन नहीं होता है, जब आपका काम पूरा हो जाए तब आप इस, इस जो पूरी रिपोर्ट का काम है आप इसको बना करके सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई सा भी समय सीमा नहीं होती है। तो दोस्तों इन सभी के बारे में हम लोग बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स में अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं, समझ चुके हैं। तो दोस्तों रिक्वेस्ट मेरी आप सबसे बस यही है कि आप लोग सारे के सारे जितने भी टॉपिक्स हैं इन सभी को देख कर के आइए, तभी मैंने इन सारे टॉपिक्स को पहले ही बता दिया है, पहले ही समझा दिया है, ठीक है, ताकि आप लोग देख सकें। प्लेलिस्ट का मैंने नाम बता दिया है। और ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा जरूर जाता है कि classification of report बताइए। अगर classification of report नहीं पूछा भी जाएगा तो इस तरीके से पूछा जरूर जाता है कि इंटरनल एक्सटर्नल रिपोर्ट बताइए या फिर शॉर्ट लॉन्ग क्या रिपोर्ट होती है, इन दोनों में डिफरेंस बताइए। इस तरीके से कोई ना कोई इस तरीके से क्वेश्चन आता जरूर है। मैं बात कर रहा हूँ बी ए पार्ट थर्ड के जो भी स्टूडेंट है लैंग्वेज के, उन सभी के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन जरूर आता है, आप लोग प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको पढ़िए और जिन लोगों को जरूरत हो तो उसको सपोर्ट, उनको शेयर भी करिए, इस वीडियो को सपोर्ट करिए उन लोगों को भी और मेरा भी सपोर्ट करिए। तो दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक भी करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आगे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लेटर्स क्या होते हैं, लेटर्स में फॉर्मल लेटर इनफॉर्मल लेटर क्या होते हैं, किस तरीके से लिखते हैं, ठीक है, इसके किस तरीके से क्वेश्चंस वगैरह इसमें पूछे जाते हैं, इन सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे। सो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा जो भी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, शेयर करना चाहता हूँ। सो तब आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में अ, इसी नए टॉपिक के साथ में कि लेटर्स क्या होते हैं, फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर्स क्या होते हैं, उसके एग्जाम्पल्स को हम लोग उसके जिस तरीके से पूरे फॉर्मेट को पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तब तक के लिए thanks for watching this video, thank you once again.